मान लीजिए यहाँ पर पॉइंट एट या पॉइंट सेवन और ये आएगा वी प्रो के लिए, वी प्रोसेसर. दूसरा पॉइंट एट ये आएगा वी कोर के लिए।
इन फोनों में आप पांच कोयल होंगी तो आप समझो उसे वी एस वन है, तो वी एस टू किधर है भाई? सो वहां पर आप नोटिस करो एक्स्ट्रा बक। अब देखो यहाँ पे मिस्टेक है, बल्क नहीं है एक्चुअली बक करते नो सर्विस में बहुत सारे लोग बोलते हैं सर नोट फाइव प्रो में मैंने पावर निकाला, पावर चेंज कर दिया, एक बार में काम हो गया।
आपका ये मिसप्रिंट होगा।
रीजन क्यों? तूने पावर पे, तुमने पावर पे क्यों काम किया? क्योंकि भाई तुमने देखा कि सारे तुम्हारे, आ, जो वोल्टेज थे एस डी आर के वो सारे आ रहे थे, बट तुम्हारे उसके बाद भी काम क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि तुम्हारा बेसिकली जो मॉडम है वो ही वर्क नहीं कर रहा था।
तो सबसे पहले
मॉडम की सप्लाई जो मीडियाटेक सिक्स थ्री फाइव सेवन बनाती है वो बनाती है वी प्रो। आप देखो यहाँ पर नाम लिखा हुआ है V P R O C. V pro मतलब होता है वी वोल्टेज फॉर प्रोसेसर। ये
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हाय माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग? यार दोस्तों एक वीडियो काफ़ी टाइम से मेरे दिमाग में था कि चलो आप लोगों को देता हूँ। और दोस्तों ये क्लास का किसी बहुत बड़े बड़े इंस्टिट्यूट की क्लास का कंटेंट है, मेरी क्लास के लिए फ्री है। आज आपको समझाऊंगा एक बक सप्लाई और आज केस स्टडी लूंगा। अगर मैं बात करूं मीडियाटेक 6357 CRV सबसे एक हॉट केस जिसमें भी ये प्रोडक्ट लगा होगा, हम उसी फ़ोन की बात करेंगे दोस्तों। दोस्तों क्या होता है बक, कैसे बनता है बक, सारी चीज़ इस वीडियो में बताऊंगा, कैसे चेक करना है और कितने वोल्टेज ये निकालती है, क्या एम्पियर होता है। मैं जितना हो सकता है वीडियो में आपको बताने की कोशिश करूंगा। और इससे कहीं ऊपर जानना है, इसके और अच्छा समझना है डीप लेवल पे, और इससे भी डीप लेवल पे जाना है तो फिर इंस्टिट्यूट को जरूर ज्वाइन करना है asiatelecom, जिसमें आपको वर्ल्ड क्लास टीचिंग मिलेगी। इस बात का मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ। आइए बात करते हैं बक। दोस्तों what is the buck? Buck अगर मैं बात कहूं तो बक को स्टेप डाउन भी कहा गया है। दोस्तों बक कन्वर्टर एक स्टेप डाउन कन्वर्टर होता है। अगर मैं गूगल की अर्थ, गूगल की अर्थ भाषा में बात करूं सो बक और step down is a switch mode voltage regulator supply in which the output voltage is lower than input voltage. आपने समझ में आई मैंने क्या बोला? मतलब एक ऐसी वोल्टेज सर्किट, एक ऐसा वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट है दोस्तों, ये एक ऐसा switch mode voltage regulator circuit है जो कि डीसी टू डीसी कन्वर्टर तो है ही, साथ में ये एक हायर वोल्टेज को लोअर वोल्टेज में कन्वर्ट करके सप्लाई को आगे भेजता है। बट अब बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर बक कोयलों का जो यूज किया गया है, इसी से बक सर्किट बनता है, इसी से बक कन्वर्टर बनता है। बिना कोयलों के बक सर्किट बनता नहीं है। अगर मैं बात करूं दोस्तों, जब भी, भी हम बक सर्किट की बात करते हैं या जब भी, भी हम कॉइलों के आसपास, आप नोटिस कीजिए, हम इस तरह का सर्किट देखते हैं जहाँ पे बहुत सारे कॉइल्स होते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर जहाँ पर बहुत सारे कॉइल्स होते हैं, आप गिनते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ दस। अभी तो नए नए सर्किट आ गए हैं जहाँ पर दस पंद्रह पता नहीं कितने कॉइल्स हो रहे हैं। अभी मैंने इस सर्किट में देखा जिस पर मैं आज काम कर रहा था वो है वन प्लस सिक्स।
जिसमें तेरह कॉइल है। आप सोचे को आप आप सोचें कि क्या तेरह के तेरह बक हैं, क्या सारे ही सीपीयू को जा रहे हैं, क्या हो सकता है कुछ पावर को लौट के भी आ रहे हो। सो ये सारी चीज़ों का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन्हीं चीज़ों का नॉलेज लेने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है दोस्तों। बेसिकली सीपीयू को ना, बेसिक दोस्तों बेसिकली पावर को हर तरह का वोल्टेज हर तरह की एक आईसी को भेजना होता है। जैसे एक कंपनी में एक मुनीम होता है, एक अकाउंटेंट होता है, कंपनी में कोई भी सैलरी उसी अकाउंट डिवीज़न से आती है और कोई एचआर डिपार्टमेंट को सैलरी नहीं देगा। वो सैलरी के लिए आपको ऑथराइज करेगा, पर जो सैलरी आपको भेजेगा वो अकाउंट डिवीज़न ही भेजेगा। आपको फाइनेंस डिवीज़न आपको सैलरी नहीं भेजेगा। आपको जो हम बात करें कोई और division, labour labour cost labour division या कुरियर डिवीज़न या जो भी डिवीजन्स होते हैं हमारे कंपनी के, वो आपको कभी भी सैलरी नहीं देंगे। आपको सैलरी देगा एक अकाउंट डिवीज़न। वैसा ही हमारे फ़ोन का अकाउंट डिवीज़न हमारा पावर आईसी होता है, उसका नाम ही पावर है। पावर, जैसे इसको शुरू से क्या बोला गया, इसको पावर मतलब पीएमयू, जिसको पावर मैनेजमेंट यूनिट कहते हैं। यूनिट मतलब एक इकाई जो बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करके चलती है। अगर मैं बात करूं दोस्तों, इसको पहले के मोबाइलों में क्या-क्या बोला गया है, UEM, universal energy management IC, universal मतलब एक बहुत सारे अलग-अलग आईसी को मैनेज करने के लिए एक ऐसी पावर यूनिट जो सब आईसीओ को खुद पावर दे रही है और वो खुद एक इनपुट वोल्टेज ले रही है और सबको जितना चाहिए उतना पावर दे रही है। मेरी बात समझिएगा, ये वीडियो बिल्कुल स्किप में कीजिएगा, जितना आप इसको समझ सकते हैं उतना आप समझिए। मैं आपको डिटेलिंग करता हूं और ये सारी चीज़ बताता हूं कि कितना बक इस आईसी में बनता है। अभी फिलहाल इस आईसी की बात करेंगे दोस्तों। जैसे हम बात करते हैं कि अब किस तरह से वोल्टेज को देती है। अब ऐसा तो नहीं है कि चार वोल्टेज ले रही है तो सबको चार चार बार देगी, तो ये कोई इसको स्विच मोड तो कहते हैं कि क्योंकि DC to DC switch mode हो रहा है, बट हम बात करेंगे पर यहाँ पे स्विचिंग मोड हमें हर एक को चार वोल्टेज नहीं देने। जैसा फॉर एग्जांपल एक कंपनी की बात करते हैं, एक मैनेजर की तनख्वाह होती है दस हज़ार, एक सीनियर मैनेजर की तनख्वाह होती है पचास हज़ार और एक जनरल मैनेजर की तनख्वाह होती है एक लाख। वहीं एक साधारण कर्मचारी की तनख्वाह होती है पाँच हज़ार और एक नॉर्मल ऑफिस अटेंडेंट की तनख्वाह होती है एक हज़ार। मान के चलिए कि अगर आप एक हज़ार वाले व्यक्ति को आप एक लाख रुपए दे दें सडनली, तो क्या होगा? वो तो पैसा लेके भाग जाएगा ना। तो वो क्या आएगा? दो कंडीशन होगी, या तो वो वो सैलरी पाकर बेहोश हो जाएगा, बोलेगा भाई इतनी सैलरी, ओ my God, और वो उसने कभी एक्सपेक्ट नहीं की है और उसको संभाल नहीं पाएगा और बेहोश होकर गिर जाएगा। वैसे ही हमारे फ़ोन में होता है कि जहाँ पर दो वोल्टेज चाहिए वहाँ पर अगर चार वोल्टेज आ जाते हैं तो वो वोल्ट वो सर्किट डैमेज हो जाता है क्योंकि वो संभाल नहीं सकता है। वैसे ही मान के चलिए कि हमारी जो जनरल मैनेजर है उसको एक लाख मिलता है, सीनियर मैनेजर उसको पचास हज़ार मिलता है। अब मान के चलो सीनियर मैनेजर को पचास हज़ार मिल रहा है, अब आप गलती से उसको पचास हज़ार नहीं दे रहे हैं, आप उसको एक हज़ार दे रहे हैं, पचास हज़ार की जगह उसको एक हज़ार दे रहे हैं, तो क्या होगा? क्या वो काम करेगा? वो मुंह फुला लेगा, नहीं मुझे काम नहीं करना। क्यों?
क्योंकि उसको उतनी रिक्वायरमेंट है। तो हर आईसीओ का एक रिक्वायरमेंट होता है, एक इनपुट रिक्वायरमेंट होता है, एक्टिव रिक्वायरमेंट, क्योंकि वोल्टेज कई प्रकार के होते हैं, स्लीप मोड वोल्टेज होते हैं, एक्टिव वोल्टेज होते हैं, अलग-अलग टाइप के हमारे फ़ोनों में वोल्टेज होते हैं। सो यही चीज़ों की रिक्वायरमेंट को पूरी करता है पावर आईसी, और जिसकी जो रिक्वायरमेंट होती है उस अगर उसको उतना नहीं मिलता है तो वो सेक्शन काम करना बंद कर देता है। इसलिए इसको पावर मैनेजमेंट यूनिट कहते हैं, हर चीज़ को मैनेज करना कि भाई जिसको जितनी चाहिए उतना ही दूंगा। अब मैं बात करता हूं जो मेरी सप्लाई है दोस्तों, जो मेरी पावर आईसी है, वो पावर आईसी मेरी मीडियाटेक के 6357 में क्या-क्या सप्लाई बना रही है और हमारे सीपीयू को 6357 में कितने buck Voltage की जरूरत है और उस पर क्या-क्या वोल्टेज आपको मिल सकते हैं। दोस्तों अगर मैं यहां पर आपसे बात करूं तो सबसे पहले अगर मैं आपको यहां पर बताऊं, मान के चलिए ये कॉयल है, ये कॉयल है, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच। आप देखिए पांच कॉइलों का यूज किया गया है यहां पर, कितने? पांच। अब इन पांच कॉइलों का क्या यूज है, तो क्या सारे बक हैं? नहीं दोस्तों, सारे बक नहीं होते हैं। इसमें कुछ अलग-अलग कंपोनेंट, अलग-अलग और यूनिट के लिए ही बनाए जाते हैं। कुछ पावर अपने खुद में लेती है ताकि दूसरे वोल्टेज बना सकें और वी रेज इस तरीके से सिस्टम को एक्टिव कर सकें। मैं आज किसी और की बात नहीं करूंगा, मैं सिर्फ बक की बात करूंगा, तो सिर्फ बक की बात सुनिए दोस्तों। ये मेरा पावर आईसी का सर्किट है और इस पावर आईसी के सर्किट में आप सही तरीके से मायने में देखें तो आप नोटिस कीजिएगा ऊपर हेडलाइन पे लिखा हुआ है MT6357, ठीक है, और MT6357 यहाँ पे लिखा हुआ है और ये पावर आईसी का इसका सर्किट है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है buck control. So buck control का मतलब ये होता है कि यहाँ पर सब कंट्रोल है यहाँ से, और ये जो है दोस्तों ये पूरी की पूरी लाइन, ये इसकी इनपुट लाइन है, ये इसकी इनपुट लाइन है, और ये पूरी की पूरी लाइन दोस्तों ये इसकी आउटपुट लाइन है। आप समझ रहे हैं? तो ये इसका इनपुट हो गया है, ये सिर्फ आउटपुट हो गया है। मगर जब, जब तक ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे, जब तक ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे, ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे और उन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा, उन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा, उन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा। जैसे ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे और इन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा, ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे, इन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा, ये वोल्टेज एंटर नहीं करेंगे, इन वोल्टेज को ग्राउंड नहीं मिलेगा। क्योंकि आपको तो पता ही है ना कि जब तक कि लोड पूरा नहीं होता है, और लोड पूरा होता है प्लस के साथ माइनस देने पर, तो जब तब तक ये आईसी इस तरीके से अपने buck कन्वर्टर को पूरा नहीं करेगी। और buck कन्वर्टर को पूरा करने के लिए दोस्तों आगे चाहिए एक कॉइल, और जिसको हम कहते हैं बक कॉइल। तो सबसे पहले जो मीडियाटेक 6357 बनाती है वो बनाती है वी प्रो। आप देखो यहाँ पर नाम लिखा हुआ है V P R O C. V pro मतलब होता है वी वोल्टेज फॉर प्रोसेसर। ये बेसिकली कोर वोल्टेज होते हैं दोस्तों जो आपको मिलते हैं, और ये मिलते हैं पॉइंट सेवन, पॉइंट एट इस तरह के, पॉइंट सेवन, पॉइंट एट इस तरह के यहाँ पर वोल्टेज आपको देखने को मिलेंगे। और अगर मैं अब बात करूं यहाँ पर और अगर मैं अब बात करूं यहाँ पर तो दूसरा जो वोल्टेज इसको मिलेगा वो मिलेगा दोस्तों यहाँ पे कोर वोल्टेज। देखो ये भी प्रोसेसर के वोल्टेज है और ये भी प्रोसेसर के वोल्टेज है, दोनों ही वोल्टेज के कोर के लिए हैं। जैसे कोर क्या होता है, कोर आपके जैसे आपने बोला ऑक्टा कोर प्रोसेसर, मेरा ऑक्टा कोर प्रोसेसर है भैया, तो मेरा ये प्रोसेसर आठ बार अलग अलग एप्लीकेशन यूज करता है, तो यही ऑक्टा कोर हर कोर को अलग अलग वोल्टेज देता है और यही कन्वर्टर तो जैसे ही इसके अंदर आता है वैसे ही ये वोल्टेज यहाँ से देता है और ये कॉइल के माध्यम से ये वोल्टेज को कन्वर्ट करके आगे भेजता है, जिसको हम बोलते हैं वोल्टेज को कम करता है पर एम्पियर बढ़ाता है। क्योंकि दोस्तों सीपीयू को ना कम वोल्टेज चाहिए, वो ज़्यादा वोल्टेज पे काम नहीं करता, पर उसको लोड ज़्यादा चाहिए क्योंकि उसको ज़्यादा हैवी एप्लीकेशंस यूज़ करनी है, वो ग्राफिक्स यूज़ कर रहा है, हर चीज़ सीपीयू ही कर रहा है, क्योंकि controlling all over all over CPU ही कर रहा है। अगर आप सीपीयू को हाई एम्पियर लोड उसका नहीं बढ़ाएंगे तो वो कैसे करेगा। वैसे ही अभी बढ़ते कॉइलों में आप देखें कि जितनी कॉइल्स बढ़ रही है, मतलब सीपीयू को उतना ही ज़्यादा किस इन्हेंस किया जा रहा है, मतलब कॉइलों को बढ़ाया जा रहा है ताकि उसके लोड को बढ़ा सके। वोल्टेज उसको नहीं चाहिए, बस उसको चाहिए लोड एम्पियर। सो अगर मैं बात करेंगे दूसरा कॉइल यहाँ पर, जहाँ पे आपको मिलेगा वी कोर, एक मिलेगा प्रोसेसर जो जिसको हम प्रोसेसर बोलते हैं, पर वो भी हमारे कोर डिवीजन में जाता है, ये भी हमारे कोर डिवीजन में जाता है। तो ये एक्चुअल दोनों बक होते हैं। यहाँ पर भी आपको वोल्टेज जो मिलेगा पॉइंट सेवन, किसी फोन में पॉइंट एट, इस तरीके से यहाँ पे वोल्टेज देखने को मिलेगा। अब दोस्तों अगर ये वोल्टेज नहीं बना रहा है तो उसके बहुत सारे अलग-अलग मतलब सॉल्यूशंस हैं, और ये सॉल्यूशंस मैं आपको किसी अलग वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे फिलहाल मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल ये फीडबैक की लाइन है, तो अगर ये फीडबैक की लाइन भी सेंस करना बंद कर देगी तो ये बक बनाना बंद कर देगा, और भी कई रीज़न है ये बक बनाना बंद कर देता है। आई होप कि आप ये समझे होंगे। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि मैं नेक्स्ट पेज में जा सकूं। अगर मैं अब नेक्स्ट पेज में जाऊंगा तो नोटिस करो, अब यहां पर ये देखिए अगला जो वोल्टेज है, तो आपने देखा दो कॉइल, एक हो गया वी प्रोसेसर, एक हो गया आपका वी कोर. अब अगला कॉइल दोस्तों यहां पर जो बनता है, ये नोटिस करो, ये है मॉडम का कॉइल, मॉडम। सो मॉडम, तो ये जो मॉडम का होता है ना, ये मॉडम का कहाँ जाता है अगर मैं बात करूँ तो ये भी सीपीयू में जाता है, पर मॉडम की सप्लाई बनाने के लिए। तो ये बेसिकली यहाँ पर भी, क्योंकि मीडियाटेक है, अगर ये मान लो क्वालकॉम होता तो ये वोल्टेज नहीं आते, क्योंकि क्वालकॉम में यही वोल्टेज वाइब्रेट होने के बाद आते हैं। वाइब्रेट मतलब जैसे फोन ऑन हो जाए, पर क्योंकि मीडियाटेक है इसलिए आपको यहाँ पर वोल्टेज मिल जाएगा पॉइंट एट या पॉइंट नाइन समथिंग, और ये वोल्टेज भी आपके सीपीयू में जाएंगे। और अगर मॉडम का, क्योंकि सीपीयू के अंदर एक मॉडम आईसी लगी हुई है, और जब तक वो मॉडम एक्टिवेट नहीं करेगा, अपने आप को खुद को वोल्टेज नहीं लेगा, तब तक आपका बेस बैंड की बात करूं या आपके नेटवर्क की बात करूं तो किसी भी तरीके से फ्रिक्वेंसी जो भी डिपार्टमेंट है वो काम करना बंद कर देगा, ठीक है। सो जब भी हम बात करते हैं नो सर्विस में, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर नोट फाइव प्रो में मैंने पावर निकाला, पावर चेंज कर दिया, एक बार में काम हो गया। रीज़न क्यों? तूने पावर पे तुमने पावर पे क्यों काम किया? क्योंकि भाई तुमने देखा कि सारे तुम्हारे जो वोल्टेज थे एस डी आर के वो सारे आ रहे थे, बट तुम्हारे उसके बाद भी काम क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि तुम्हारा बेसिकली जो मॉडम है वो ही वर्क नहीं कर रहा था। मॉडम की सप्लाई, अब आपने सिर्फ पावर बदला और उसमें वोल्टेज जनरेट हो गए। पर दोस्तों आपको एक कॉइल का भी ध्यान रखना है, मॉडम की कॉइल ध्यान रखिएगा, मॉडम की कॉइल। अगला मैं बात करता हूं वीपीए। दोस्तों ये जो वीपीए है ना, सिर्फ और सिर्फ मीडियाटेक में आपको देखने को मिलेगा। और ये वीपीए, इसका फुल फॉर्म होता है वोल्टेज फॉर पावर एम्पलीफायर, और ये सीपीयू में नहीं जाता है, ये आपके जाएगा सीधे नेटवर्क आईसी में। और नेटवर्क, क्योंकि दोस्तों मीडियाटेक के अंदर क्या होता है, अगर मैं बात करूं मीडियाटेक के अंदर है ना, एपीटी आईसी नहीं होती है, एप्लीक जिसको हम बोलते हैं एवरेज पावर ट्रैकिंग, जो एपीटी पावर जो आपकी सब पावर होती है, एक पावर एम्पलीफायर 4G RF के लिए। सो ये बेसिकली क्या काम करता है, आपका 4G को डायरेक्ट वोल्टेज देता है मीडियाटेक के थ्रू, ठीक है। अब ये रिक्वायरमेंट पे होगा, जब उसको जितना चाहिए वो उसको उतना देगी। और दोस्तों वी एस वन होता है, ये आपका कोई बक सप्लाई नहीं है, ये आपका एल डी ओ सप्लाई है। अब ये हायर एल डी ओ है लोअर एल डी ओ है, ये मैं आगे किसी वीडियो में आपको बताऊंगा और ये मैं आपको चर्चा करूंगा, क्योंकि इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा ये कहाँ जा रही है। ये सीपीयू में नहीं जाती है, ये आपके पावर में ही वापस आती है, और भी कहाँ कहाँ जाती है मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और आपको एक और इसके बाद एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि अब मान के चलिए इसमें पांच कॉइल हैं, क्योंकि इसमें वी एस वन है। अब इसमें एक वी एस टू भी होती है जिसको हम वोल्टेज सप्लाई बोलते हैं, वी एस टू भी होती है। और जिन फोनों में आप पांच कॉइलें होंगी तो आप समझो सिर्फ वी एस वन है, तो वी एस टू किधर है भाई? तो वहां पर आप नोटिस करो एक्स्ट्रा बक। अब देखो यहाँ पे मिस्टेक है, बल्क नहीं है, एक्चुअली ये बक है, ये मिसप्रिंट होगा। सो अगर मैं बात करूं तो एक्स्ट्रा बक एक आईसी बनाई जाती है, और इस आईसी के लिए मैंने इसका बाईपास अपने एक asiatelecom के ऑफिशियल चैनल पे डाला था, जाके देखिए, लिंक मैं नीचे दे दूंगा, उस लिंक को क्लिक करके इसका बाईपास देख सकते हैं। सिर्फ एक जंपर से आप इस आईसी को हटा के इसको बाईपास कर सकते हैं, बट उसके लिए इनपुट आना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ई एन आना बहुत ज़्यादा जरूरी है, बट वो सब आप वीडियो में देख लेना, मैंने नीचे लिंक डाल दी है। तो दोस्तों आप ये बात करें तो ये निकालती है एक्स्ट्रा वी एस टू, और ये वी एस टू इस समय जो निकल रही है इस आईसी के थ्रू निकल रही है। अगर ये आईसी भी नहीं होगी, ये ख़राब होगी, तो आपके वो वोल्टेज बेसिकली सारे बनेंगे, बट आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा। सो, फिलहाल आप यहाँ में नोटिस करो कि एक्स्ट्रा बक ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पे कॉइल लगाई गई है पाँच। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको कंप्यूटर के माध्यम से दिखाऊं, देखिए फॉर एग्जांपल मैं इसको अगर कंप्यूटर के माध्यम से, मैं जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको बोर्नियो के माध्यम से भी दिखाता हूँ, थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। सो नोटिस करो दोस्तों, यहाँ पर आप देखो ये मीडियाटेक का 6357 CRV है और इसका क्या वर्जन है इस पर हम अभी बात नहीं करेंगे। ये हमारा मेन, ये हमारा बात है, ये हमारा है PMU, power management unit, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तो 1 2 3 4 5, अगर मैं इन कॉलों की बात करूं तो एक पर, जैसे फॉर एग्जांपल अभी इसमें क्या क्या आ रहे होंगे इसको देखने के लिए मुझे इसका डायग्राम खोलना पड़ेगा, बट एक रेफरेंस के लिए बता सकता हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर 0.8 या 0.7 और ये आएगा वी प्रो के लिए, वी प्रोसेसर। दूसरा 0.8 ये आएगा वी कोड के लिए, तीसरा ये आएगा मॉडम के लिए, और चौथा अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये है वीपीए, और ये वाला जो आएगा ये यहाँ पर आएगा आपका एलडीओ की लाइन के लिए। अब ये लोअर आया है या हायर एलडीओ, इसको मैंने थोड़ा सा हाइड कर रहा हूँ, मैं अगले किसी वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो के व्यू, इस वीडियो के लाइक, इस वीडियो के प्यार और इस वीडियो में कमेंट के बाद मैं आपके लिए क्या नहीं दूंगा यार, क्योंकि मेरे को लगता है ये सारी चीज़ें मेरे लिए बेसिक है, मैं इससे कहीं और ऊपर पढ़ा सकता हूँ और इतना नॉलेज तो मेरे को है कि मैं आपको ऐसे सर्किट एक्सप्लेन करूंगा कि आप एक स्टूडेंट से कहीं ज़्यादा कुछ बन सकते हैं। सो, आप नोटिस करो कि ये जो सप्लाई है, जब तक आपकी पावर ये सप्लाई नहीं बनाएगी आपके सीपीयू के साथ फीडबैक सेंस करके, तब तक आपका फ़ोन ऑन तो होने नहीं वाला भाई। अब ऐसा नहीं है कि ये सप्लाई आ गई तो भी आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा भाई, उसके बाद भी बहुत सारी लाइनें हैं जिसको सी पावर को, सीपीयू को, बहुत सारी अलग अलग आईसी लगी होती है, उनको भी वोल्टेज चाहिए। तो आपको बूट सीक्वेंस ना कोई भी एक वीडियो में कभी नहीं समझा सकता, और आप कभी यूट्यूब में बूट सीक्वेंस को कितना ही समझ लोगे, आपको कभी भेजे में घुसेगा नहीं। तो मैं आप सभी लोगों से कहूँगा कि प्लीज़ अपना टाइम अपना वेस्ट मत कीजिए, जल्द से जल्द किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कीजिए और कोशिश करें कि इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करके, क्योंकि उस, फिर उसके बाद आपको जो नॉलेज मिलेगा, मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई रोक पाएगा आपके मार्केट में। पर दोस्तों गलती बिल्कुल ये मत कीजिएगा, ऑनलाइन पढ़ने की गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। कोई सस्ते फीस वाले या सस्ते लोगों के पास जाने की, क्यों अगर उनके पास उतना नॉलेज हो तो, अगर उनके पास उतना नॉलेज होता तो क्या ही दुनिया होती, फिर दुनिया बदल जाती, तो हम जैसे लोग शायद नहीं होते। और आज भी हम भी 10 15 15 20 हज़ार में मार्केट में कॉम्पिटिटर के हिसाब से पढ़ा रहे होते हैं। आप सोचिए नहीं कि asiatelecom आज भी अपनी फ़ीस को इतना हाई क्यों किया है, क्योंकि दोस्तों आप कहते हैं ना कि सर आपकी फ़ीस कितनी इतनी ज़्यादा क्यों है, क्योंकि फ़ीस इसलिए ज़्यादा है क्योंकि हम आपको नॉलेज वैसा दे रहे हैं क्योंकि जो बाकी दे नहीं पा रहे हैं। एक्चुअल में क्या हो रहा है ना दोस्तों, आप हमें कंपेयर मत करो कहीं किसी और से, क्योंकि अब मैं अगर सीधी सी भाषा में बात करूंगा हो सकता है किसी को बुरा लग जाए, पर प्लीज़ बुरा मत मानिए। हो सकता है आप कभी भी आप एक टाटा नैनो और मर्सिडीज़ को कंपेयर नहीं कर सकते हैं। आप समझिए दोनों में फैसिलिटी अलग है, दोनों ही कार है मैं मानता हूँ, क्योंकि दोनों का अपना अलग लेवल है और दोनों ही अलग ही रेंज में बिकती है। सो प्लीज़ आप क्या, आपके हाथ में क्या लाना चाहते हैं, तो अब मैं ये चाहता हूँ कि आप हमें ज्वाइन करेंगे तो आपको मैं वो वर्ल्ड क्लास टीचिंग दे पाऊँगा जो आपको चाहिए, और मेरे को भी मज़ा आएगा आपको पढ़ाने में क्लास में। सो Thank you very much ये वीडियो समझने के लिए। आई होप कि आपने कुछ बक कन्वर्टर को समझा होगा। इस वीडियो को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए, फिर से देखिए, बार बार देखिए, हो सकता है आपको समझ में आए। अब इस वीडियो में प्रैक्टिकली मैं भी लाऊंगा और इसके जैसे मैंने बताया हर चीज़ में पहले थ्योरिकल फिर बाद में प्रैक्टिकल। सो मैं भी एक उदाहरण के तौर पर अपने आपको टेस्ट कर रहा हूँ कि क्या मुझे रिजल्ट मिल रहा है मेरे आउटपुट से, कि मुझे अगला वीडियो बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए। आप मुझे बताएं कि इसका प्रैक्टिकल किस किस को चाहिए। So thank you very much. And जो बक कन्वर्टर, जो एक्स्ट्रा बक किया इसी, उसको अगर आपको देखना है कि कैसे उसको जंपर मारा, सो नीचे मेरा एक वीडियो लिंक में है, उसको जाके देख सकते हैं। So thank you very much.
Student को भी बुला रहा है, सपोर्ट दे रहा है। लास्ट डे क्या करके गए आप?
लास्ट डे हम लोगों ने डबल डेकर सीपीयू को मतलब जो है निकाले और उसके बाद रिबॉल भी किए, उसको लगाए भी पूरा पूरा।
प्रोसेस पूरा लास्ट डेट आपने क्या किया?
Sir dual decker CPU.
Dual decker CPU आपने रिबॉलिंग और रिबॉलिंग किया, निकाला, क्लीन किया, वो मैटर समझ में आई आपको?
बिल्कुल सर।
सीपीयू भी किया। लास्ट डे क्या करके गए?
लास्ट डबल डेकर किया है।
डबल से लास्ट डे क्या करके गए?
सर डबल डेकर किए लास्ट में।
डुअल डेकर किया ना आपने। लास्ट डे क्या किया?
डबल
डबल डेकर सीपीयू करके गए। चाहता हूँ आखिरी दिन आपने क्या किया?
Sir double decker
double decker CPU.
कैसे रिबॉल करके लगाना है, क्लीनिंग प्रोसेस,
ये सारी चीज की ये आपने किया, सारे स्टूडेंट ने की?
सब स्टूडेंट
सब स्टूडेंट ने। आज आपने क्या किया आज के दिन बताओ?
सर डबल डेकर किया मैंने, ओपनिंग, क्लीनिंग और रिबॉलिंग।
बहुत अच्छे किया आपने। पहले आप पूरी क्लास में पहले थे जिसने सबसे पहले डन किया।
बिल्कुल।
आज आपने क्या किया आज के दिन में बताइए?
सर आज हमने डबल डेकर किया सर।
डबल डेकर किया आपने। आप मेरे साथ दिन है आज सबसे क्या करवाया गया?
डबल डेकर जो होता है उसको निकाल के रिवॉल्व करके वापस
पूरी क्लीनिंग प्रोसेस करवाई आप। मेरे साथ ने क्या किया आज के दिन?
Sir dual decker.
Dual decker CPU आपने क्या क्या किया उसमें बताइए?
सर डुअल डेकर निकाल के फिर लगाए,
मतलब उसका रैम क्लीन करके और उसका सीपीयू और वो किस स्टेंसिल से किया आपने?
यूनिवर्सल से।
यूनिवर्सल प्रैक्टिकल करने मिलता है कि नहीं मिलता?
यस सर बिल्कुल मिलता है।
आज आपने क्या किया करो?
Dual decker CPU.
Dual decker CPU किया यहाँ पर, या आपने खुद किया खुद से?
यस सर खुद किया।
आपने क्या किया आज के दिन का बताओ?
आज मैं आज डबल डेकर
डबल डेकर सीपीयू कर रहे हैं आप, और वो भी किससे किया आपने? यूनिवर्सल स्टेंसिल से।
Yes sir, universal.
ऐसा कुछ आपने आज आखिरी दिन क्या किया? आज आखिरी
सर आज आखिरी दिन था सर, हम सब ने ना dual decker CPU sir RAM और सीपीयू उतार के दोबारा लगाया है सर सभी बच्चों ने।
सीपीयू उतार दिया सर।
आज आपने क्या किया? आज डुअल सीपीयू किस कौन सी तारीख को आए थे?
सर ड्यूअल सीपीयू। सर हम 25 पर।
कौन क्या किया आज के दिन बताइए बस।
सर हमने ड्यूअल डेकर किया सर।
डुअल डेकर किया आपने। मेरे साथ में
इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट।